नमस्कार दोस्तो आज जो हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं BSTC को लेकर हम बात करेंगे दोस्तो इस वीडियो में यानि BSTC के एक्जाम नजदी की हैं तो मैंने सोचा क्यों न एक वीडियो इंगलिस का BSTC का लगा दिया जाए तो सबसे पहले आप इस वीडियो को जरूर वोच करिएगा और ये कापी आपके लिए helpful होगा तो दोस्तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ BSTC exam में करीब 200 स्वाल पुछे जाते हैं और जो की 600 number के उते हैं तो यहां पर कुछ निर्देश दे रखे हैं आप इसको पढ़ सकते हैं कि क्या क्या होता है उसमें सब कुछ और मैं अभी बात करूँगा दोस्तो इंग्लिस जो BSTC में इंग्लिस पूछी जाती हैं उसके बारे में बात करूँगा और मैं इंग्लिस का जो पार्ट है उसे वीडियो में तो वीडियो को एंड तक वोच करेगा दोस्तो इंग्लिस यनि अब यहां पर पढ़ने और लिबत्सों के लिए एक एक नमबर माईने रखता हैं तो सबसे पहले हम सुरू करते हैं यनि यहां पर 1500 क्यूशन थे वह अलग पार्ट के थे हम इंग्लिस की बात कर रही हैं तो सबसे पहले पहला क्यूशन पुछा गया है चूज दा ओप्शन देट इस करेक्ट इसमें से करेक्ट कौन सा है तो सबसे पहले दा टीचर वोस टू एंग्री दैट शी लेफ्ट दा क्लासरूम इसका मतलब हुआ दा टीचर वोस टू एंग्री अध्यापक टू, टू एंगरी, यहनी टू जो होता है, इसका यूज वैरी के लिए नहीं किया जाता है, इसका यूज सो के लिए किया जाता है, नहीं टू को वापस टू में लिखेंगे, करेक्ट नहीं है टू यहाँ पर, फिर यहाँ पर भी टू नहीं है, ठीके दोस्तो, अगर यहाँ आंसर हुए होना चाहिए अब देखिएगा यहां पर दूसरा जो प्रस्न दे रखा है यानि 152 पर दे रखा Abundant Abundant का मतलब उतना त्या करना किसी चीज़ का त्या करना अब यहां पर Try का मतलब उतना त्या करना क्योंकि इसका close it in meaning पुचा है कि इससे सबसे ज़्यादा नजदी कौन है इसमें और फिर adopt adopt का मतलब वही गोद लेना तो इसमें हमारा correct जो meaning आ रहा है वो है forsake फिर दोस्तू 153 पर entangle entangle का मतलब होता है फसना या फसाना तो यहां पर दिखिए इसमें ऐसा कौन सा इसके opposite जो word है वो है यानि entangle का मतलब फसाना होता है यानि सीधा करना उसका क्या होगा तो उसे कहते हैं untwist ठीके दोस्तू उसके बाद है अपना यह के रहा है direction choose the correctly spelt word spelt word ढूंड़ना है इसलत दे राखे हैं हमें एक सही लिखना है तो देखिएगा abbreviate डूसरा दे राखां abi créer इबरीवीट और अब्रेवीट कौन सा ये तो है ये नहीं ये भी नहीं है ये भी नहीं है क्योंकि abbreviate की spelling जो होती है abbreviate की spelling होती है A, double B यहाँ पर कहीं नहीं A, double B तो आपका ये सही हो जाएगा दोस्तो उसके बाद next है 155 person who loves books and reading वो इंसान जो किताबों से और पढ़ाई से प्रेम करता है उसे केते हैं biblio file दोस्तो biblio file यहाँ पर आपका correct answer है पुस्तक प्रेमी केते हैं जिसे उसके बाद आपको दे रखा है passage passage को understand करना है और फिर आपको answer देने दोस्तो तो यहाँ पर दे रखा है at this stage of civilization when many nations are bought into close and vital contact for good and evil यह passage दे रखा है तो यहाँ पर इसको read crop और फिर देखो यहाँ पर दे रखा है प्रस्न mentally of a nation according to the author दोस्तो मुझे यकीन है आप यह तो करी लोगे पैसे है ढूंड करी लिखना इसमें से ठीके ना अब यहाँ पर आगे चलते हैं जो स्वाल कुछ अलग होते हैं उनकी बात करते हैं फिर दे रखा है the need for a greater understanding between nations यह भी इसी पैसे से हैं इसमें एक दे रखा हैं यह वर्ड काफी माइन रखता हैं हमारे लिए क्योंकि दोस्तों यह वर्ड अक्सर सभी गलत कर देते हैं यहाँ पर दे रखा हैं जीनियन जिसका मतलब उतना वास्त्विक ठीके ना जीनियन इन the passage means इसमें देखो historical, ethic, political यह भी नहीं है fake का मतलब वही जालीदार या जाली यहाँ पर real दे रखा है real आपका correct answer है ठीके दोस्तों फिर आगे बढ़ते हैं यहाँ पर दे रखा है car must be answered यानि कोई भी car है तो यहाँ पर पहली बार जब हम उसे introduce नहीं होते हैं पहली बार लिखा जाता है न की द तो यहाँ पर ना तो ए न आएगा वैसे ही नहीं आएगा द भी नहीं आएगा ओल भी नहीं आएगा तो एक आर एक आर मस्ट भी इंसर्ट ठीके उसके बाद देखो दोस्तों everyone accepted the same team to win to win यहाँ पर जैसे हमने लिखा to win या तो होता winning ठीके दोस्तों winning यहाँ पर winning तो कहीं वर्डी नहीं दे रखा है तो यह infinity वाला ही लिखेंगे to win फिर दे रखा है it took longer it took longer I accepted I expected ठीके friends तो यहाँ पर देखो दो यह दपी but then और then ठीके दोस्तों एक चीज़ याद रखना longer यह वोर्ज होते हैं यह यहाँ पर आपके comparative degree होती और comparative degree में then का use किया जाता है t h e n नही t h a n यूज किया जाता है यह रहा t h e n यह मत भर देना यह वड़ा सही है आपके ठीके direction जिसमें change the following sentence as directed in the brackets अब देखो transform into negative तो only a crowd only a covered would say no तो a covered would only not say इस तरह से हमेर हो गए यह वाकिवाले गलत हो जाएंगे क्योंकि not पहले नहीं आता है एक word पहले आएगा none नहीं आएगा negative sequence तो पहले आता ही नहीं है ठीके ना इसके बाद देखो मोहिनी is more beautiful than मित्ताली यहनी मोहिनी मित्ताली से ज्यादा सुंदर है comparative degree है use positive degree लिखना है आपको comparative दे रखार यह देना है देना यह मेने अभी जस्ट बता हैं तो आपको positive degree लिखना है मोहिनी is not so beautiful as मितली ये तो रौँग ए वैसी मोहिनी is rather beautiful than मितली ये भी रौँग है मितली is as beautiful as मोहिनी वो दोनों सेम थोड़ी है एक ज़्यादा है तो मितली is not as beautiful as मोहिनी यानि मितली मोहिनी के जितनी beautiful नहीं है समझ गए तो ये अपना आंसुर से होगा फिर है I the stadium long before the mates अब देखो before और after आता है तो before का मतलो पहले past perfect tense होता है before का मतलो पहले होता है तो आपको head plus method पहले लिखना होता है दोस्तों तो यह अपना correct answer हो जाएगा head plus method फिर है she said to me what are you doing यहां पर आपको direct narration को indirect में बदलना है तो पहला दे रखा है she said to me she said to me what are you doing तो यहां पर she said to me यहां तक पहले आपको यह ध्यान रखना है कि what are you doing दे रखा है nature of this sentence interrogative क्योंकि question mark लग रखा है what से शुरू हो रहा है तो यहां पर सबसे पहले लिखेंगे minor change करते समय said to की जगा ask तो लिखेंगे she asked me फिर देखिए यहां पर conjunction नहीं लगेगा क्योंकि wh word है और interrogative में conjunction नहीं लगता जब wh word होता है अगर helping वाब होती तो लग जाता if या weather अब यहां पर word का तो word लिख दो अब यहां पर देखो subject you है second person है इसके अनुसार बतलेगा object के अनुसार तो यहां पर आजाएगा आपका i और देखो r दे रखा है तो is rm को change करते है was were यह हो गया past continues i was doing तो ऐसा किसमें दे रखा है see ask me फिर हो गया यहां पर see ask me what i was doing यह वाला सही बाकी सब रहोंगे फिर देखो यह दे रखा है इसमें choose the correctly spelled word इसमें disease की spelling आपको correct आनी चीए तो यहां पर देखो यह भी गलत है यह भी गलत है यह भी गलत है क्योंकि disease की spelling यह होती है जो कि यहां पर दे रखी ठीक है इसके बाद देखो find one word for the group of words given below यहां पर दे रखा है a person with long experience of any occupation एक व्यक्ति जो लंबे समय से किसी काम में लगावा है और उसको अनुबह हुए तो wizard का मतलब जादूगर genius भी नहीं है expert भी नहीं है वेटर्ण ठीक है उसके बाद दे रखा है choose the correct synonym of eradicate eradicate का मतलब था हटाना तो यहां पर इसमें हटाना इसका कौन सथ सीधा देखते ही remove इने इसका मतलब था हटाना increase का मतलब बढ़ाना फिर दे रखा last question direction give the correct antonym of compassion जिसका मतलब था दया इसका आपको antonym मतलब opposite लिखना है तो यहां पर आपका हुजएगा head trade जिसका मतलब था घणा करना अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like कीजेगा share कीजेगा अपने दोस्तों के साथ और अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो जरूर कीजेगा और साथ ही इसी के साथ काफी आपको helpful वीडियो मिल जाएंगे इस चैनल पर जैसे root word है अन्वेड में भी काफी help मिलेगी वो केप में भी काफी help मिलेगी दोस्तों